Hi everyone, welcome to this channel Savita's Tutorials once again, and I hope आपने प्रीवियस वीडियोस इस सीरीज़ के देखे हैं dece 1 expected question 2022। तो इसके मैंने टू वीडियोस इस सीरीज़ के अपलोड कर चुकी हूँ, part 1 part 2। I hope आपने देखे होंगे, नहीं देखे होंगे तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसके मिल जाएगा, आप उन क्वेश्चंस को ज़रूर देखें। और ये तीसरा वीडियो है इस सीरीज़ का पार्ट 3। पूरे क्वेश्चंस देखिए, ये एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस रखे हैं मैंने कि एग्जाम्स में इस तरह के क्वेश्चंस इस बारी पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चंस को डिफरेंटली पूछा जा सकता है, बट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, इसीलिए मैंने एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस सीरीज़ 2022 इसका नाम रखा है। और अब आप लोग अपनी तैयारी स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि आपके पास अब ओनली वन मंथ है, मई का मंथ है और जून में आपके एग्ज़ाम्स होंगे, तो एक महीना आपके लिए हाँ, काफ़ी है ताकि आप अपनी स्टडी को अच्छे से कर सकें और अच्छे मार्क्स जो है एग्ज़ाम में लेके आ सके। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, बीच बीच में आपको मैं आपको आ, पूरे टिप्स भी दूंगी किस तरह से आप एग्ज़ाम में अच्छे परफॉर्म कर सकते हो। तो वीडियो पूरा देखो, और क्योंकि आपको क्वेश्चन वीडियो के थ्रू आपको क्वेश्चन पूरा इजीली अंडरस्टैंड हो जाता है, और सिर्फ ये नहीं है कि क्वेश्चन देखा और बस हो गया, नहीं, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन के साथ आप पूरा वीडियो लेक्चर देखें ताकि आपको पूरा अच्छे से अंडरस्टैंड हो कि कॉन्सेप्ट क्या है, किस तरह से आप उसमें वर्ड्स अपने भी पुट कर सकते हो। पूरा वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको अच्छे से आंसर क्लियर हो। जब आपको आंसर क्लियर होगा तभी आप उसको उसको आपको लर्न करने की ज़रूरत नहीं रहती है, आपको कॉन्सेप्ट क्लियर रहता है कि अच्छा ये क्वेश्चन है और इसमें ये चीज़ें हमने एडअप करनी होती है, ठीक है। तो आपको आप उसको एग्जाम में वैसे ही लिख सकते हो। सिर्फ आपने थोड़ा सा हेडिंग्स का रखना होता है ध्यान कि हाँ इसमें ये ये हेडिंग्स पड़ेगी। और स्टार्ट करते वीडियो से पहले रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब कोई भी नहीं करते हो, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इतनी मेहनत करती हूँ और इतने अच्छे अच्छे इंपॉर्टेंट नोट्स के वीडियोस लेके आती हूँ और आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर्स देने की कोशिश करती हूँ। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। देखिए dece 1 का है ये, और इसमें क्वेश्चन है कि शिशु गृह में पालनकर्ता के कार्य, ज्ञान और कौशल की चर्चा कीजिए, ठीक है। शिशु गृह में पालनकर्ता के कार्य, ज्ञान और कौशल, तीनों चीज़ें देनी है इसमें। और इस क्वेश्चन को डिफरेंटली भी पूछा जा सकता है, इसलिए मैंने या करके इसका दूसरा एक्सपेक्ट लिखा है। बाल देखभाल केंद्र में पालनकर्ता के लिए अपेक्षित ज्ञान, अभिवृत्तियों और कौशलों के बारे में बताइए। तो जो मतलब बाल देखभाल केंद्र है उसमें पालनकर्ता की क्या क्या अभिवृत्तियाँ होनी चाहिए, उसमें क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, क्या ज्ञान, उसका नॉलेज किस तरह के, उसमें कौन कौन से कौशल होने चाहिए, वो हमने बताने। क्वेश्चन को किसी भी तरह से घुमाया हो आपने उसके आ, उसके उसको समझना, फीलिंग फील को समझना कि क्या क्वेश्चन है, ठीक है। देखो जब तक क्वेश्चन अंडरस्टैंड नहीं होता है तब तक आप उसको फ्रेम अप नहीं कर सकते, उसको आंसर्स नहीं बना सकते हो। तो मैं कोचिंग में भी यही बच्चों को बताती हूँ कि पहले क्वेश्चन को समझो। अगर आपने क्वेश्चन को समझ लिया तो आपका आधा काम तो ऐसे ही हो जाता है, क्योंकि आप फिर कुछ ना कुछ उसमें लिख सकते हो, ठीक है। तो इसका आंसर देखते हैं। तो पालनकर्ता का उचित पालनकर्ता का उचित मनोवृत्ति के साथ साथ अपने कार्य में कुशल होना भी आवश्यक है, ठीक है। तो मनोवृत्ति मतलब उसकी सोच अच्छी होनी चाहिए, उसका मन अच्छा होना चाहिए, उसके साथ साथ उसमें कुशलता भी, कौशल भी होनी चाहिए, ठीक है, ज्ञान भी होना चाहिए। अगर नॉलेज ही नहीं होगा तो फिर अच्छे उसका क्या करेंगे, है ना। क्योंकि बच्चे के विकास की नींव प्रारंभिक वर्षों में ही पड़ जाती है। जैसे बच्चों को प्रारंभिक वर्षों में जो टीचर समझाता है वो सबसे ज़्यादा अहम रोल निभाता है, क्योंकि इंटेलिजेंट होगा कि कैसा होगा, उसकी नींव कितनी होगी, ये उसकी प्रारंभिक वर्षों में ही पता लग जाती है। अतः केंद्र का वातावरण व पालनकर्ता का कार्य बच्चे के विकास के लिए अनुकूल होना चाहिए, ठीक है। पालनकर्ता का कार्य भी होना चाहिए अनुकूल। इसीलिए हम कह सकते हैं कि अतः निम्नलिखित तालिका में हमने एक तालिका बनानी है, उसमें पालनकर्ता द्वारा किए जाने वाले कार्यों और संबंधित ज्ञान, ठीक है, उसमें हमने सब बताना है। उसमें कार्य, संबंधित ज्ञान और मतलब पालनकर्ता का ज्ञान तथा कौशल सभी बताए गए हैं। तालिका बनानी है आपने इस तरह से, पालनकर्ता द्वारा किए जाने वाले कार्य, ज्ञान और कौशल, ठीक है, इस तरह से। फिर आप इस तरह से तालिका बनाइए, इसमें आप कार्य भी बताइए कि कार्य कौन से हो सकते हैं का पालनकर्ता के, और उसका उस उस कार्य को करने के लिए किस ज्ञान की आवश्यकता होगी, किस कौशल की आवश्यकता होगी, पूरा आपने डिफाइन करना है इसमें। तो का इस तरह से आप तालिका बना के देखो, ये सब चीज़ें बनाने की आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस तो करनी है घर में, जैसे कि आपने कोई डायग्राम बनाना है, कोई आपने पिक्चर बनानी है, ठीक है, तो या फिर कोई फटाफट से आपने आ, आ, जो पाठ्यचर्या है वो बनानी है, किसी भी तरह से आपने इस तरह से बनाना है, तो इसकी थोड़ी सी अपनी प्रैक्टिस ज़रूर करनी है। कार्यकर्ता द्वारा केंद्र के वातावरण को सुरक्षित और स्वास्थ्यप्रद रखना। जब भी आप ऐसे कोई डायग्राम बनाते हो, कुछ भी बनाते हो, पिक्चर्स बनाते हो, तो इससे मतलब आपकी मार्क्स को एनहांस करने की पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। सिंपल आप दोगे आंसर्स, उसमें आपके मार्क्स भी वैसे ही मिलेंगे। अगर आप उसको प्रेजेंटेबल बनाओगे थोड़ा सा, और इसमें ज़्यादा एफर्ट नहीं लगता है, थोड़ा सा सिंपल सा ही एफर्ट लगता है इसमें बिल्कुल, और आपका बहुत ही ज़्यादा प्रेजेंटेबल बन जाता है। तो और आंसर तो सही होना ही चाहिए, है ना। कार्यकर्ता द्वारा उसके कार्य क्या है, कार्यकर्ता द्वारा आ, केंद्र के वातावरण को सुरक्षित व स्वास्थ्यप्रद रखना, तो ये कार्य है कार्यकर्ता का, ठीक है। अब ज्ञान स्वास्थ्य की देखभाल के संबंध में कार्यकर्ता को स्वास्थ्य संबंधित नियमों का ज्ञान हो। अब जैसे कि स्वास्थ्य से रिलेटेड अगर उसको वातावरण रखना है, स्वास्थ्यप्रद सुरक्षित रखना है, तो उसको उस चीज़ का स्वास्थ्य के नियमों का जो है ज्ञान होना चाहिए, है ना। और वातावरण को सुरक्षित रखने के लिए पालनकर्ता केंद्र में उपयोग किए जाने वाले भोजन भोजन को सुरक्षित रखें, ये भी चीज़ें हैं, ज्ञान होना चाहिए इस चीज़ का। और प्राथमिक चिकित्सा रखें, जैसे कि स्वास्थ्य अच्छा रखने के लिए केंद्र में जो है फर्स्ट एड तो होना ही चाहिए, मतलब कुछ भी छोटा मोटा छोटी मोटी क्रॉन्च आ गई बच्चे को या फिर सिर दर्द वगैरह हो गई, ऐसी चीज़ों की चीज़ें थोड़ी प्राथमिक चिकित्सा भी रखें।
बच्चों की क्रियाओं के चयन व क्रियाओं के लिए सुरक्षित स्थान की, अब इसमें कौशल कौशल भी देना है कि पालनकर्ता में क्या क्या कौशल होने चाहिए। तो ये सब कार्य करने के लिए उसमें क्रियाओं के चयन की कौशल होनी चाहिए, कौन सी क्रियाएं करवानी है बच्चों को, क्रियाओं के लिए उचित स्थान की व्यवस्था करनी है उसको, उसका कौशल होना चाहिए। भोजन और जल को साफ सुथरा रखने का कौशल होना चाहिए, है ना। तो ये चीज़ें हैं बच्चों की। नेक्स्ट आपने उसका कार्य दे सकते हैं कि बच्चों की शारीरिक देखभाल की जिम्मेदारी कार्यकर्ता की होती है, तो शारीरिक ये देखभाल उसका कार्य है, ठीक है। पालनकर्ता को स्तनपान के लाभ, उसको पता होना चाहिए स्तनपान के लाभ, पूरक आहारों के बारे में जानकारी हो, ये ज्ञान है, ठीक है। बच्चों की ज़रूरत के अनुसार बोतल से दूध पिलाना, ये कौशल है उसका। बच्चों के स्वास्थ्य व पोषण संबंधी ज़रूरतों का ध्यान, ठीक है, और वृद्धि चार्ट से संबंधित वृद्धि तय करना, ये सब कौशल है उसके अंदर, ठीक है, होनी चाहिए। तो इस तरह से आप इसको थ्री उसमें सेक्शंस में बना सकते हो। फिर आप देख सकते हो कार्य में बच्चों की प्रेरणा व भावनात्मक ज़रूरतों को पूरा करना, ये उसका कार्य है। इसके लिए ज्ञान है, बच्चों की वृद्धि और विकास के सिद्धांत का ज्ञान हो उसको, है ना, और अभिभावकों अभिभावकों का मार्गदर्शन करने का पता हो उसको। और इसके लिए कौशल, बच्चों की भावनात्मक, सामाजिक, क्रियात्मक, ज्ञानात्मक विकास के लिए क्रियाओं का आयोजन करने का कौशल होना चाहिए। विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान करनी आनी चाहिए, ठीक है, कौन सा बच्चा विशिष्ट है, कौन सा सामान्य, ये पहचान करनी भी कार्यकर्ता का कार्य है। इसके अलावा रिकॉर्ड बनाना, रिकॉर्ड बनाना पालनकर्ता के, ये भी उसका कार्य है, रिकॉर्ड बनाना हर चीज़ का, ठीक है। तो पालनकर्ता के स्वास्थ्य, पालनकर्ता को स्वास्थ्य वृद्धि, स्वास्थ्य वृद्धि के रिकॉर्डों की महत्व का ज्ञान होना चाहिए कि इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, रिकॉर्ड्स रखने का, स्वास्थ्य और वृद्धि से संबंधित रिकॉर्ड रखने रखने की क्या महत्व है, इसका ज्ञान उसको होना चाहिए। वृद्धि संबंधी चार्ट बनाना, ये उसके कौशल है। स्वास्थ्य और टीकाकरण का रिकॉर्ड बनाने का कौशल, इसके अलावा उपस्थिति रिकॉर्ड बनाने का ये कौशल उसमें होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से हमने सारे पॉइंट्स दे दिए। लास्ट में आप निष्कर्ष दे दो। इस प्रकार आ, इस प्रकार पालनकर्ता में अनेक ज्ञान व कौशल होने आवश्यक है, जिनका प्रयोग करके वह बच्चों का समुचित विकास सुनिश्चित कर सके। पालनकर्ता को संवेदनशील, विश्वस्त और लचीला भी होना चाहिए। पालनकर्ता में ज्ञान के साथ साथ अन्य कई कौशल होने चाहिए, ठीक है। उसे अपने कार्य के लिए आवश्यक अपने कार्य के लिए सकारात्मक भावना व प्रसन्नचित दृष्टिकोण रखना चाहिए। तो ये सारे कार्य और उसके ज्ञान से, कौशल से संबंधित आ गया आपका। तो आई होप वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। और कुछ भी डाउट्स है आपको तो आप कमेंट कीजिए और कुछ भी आप पूछ सकते हो। Thank you.